SDM कोर्ट के आदेश पर हटाया गया कबजा अही रोला थाना क्षेत्र के फुलपूर तहसील अंतरगत पारा गाउव में मंगलवार को लगभग तीन बजे नायब तहसीलदार फुलपूर अनुराग सिंग अपने राजस टीम के साथ पहुँचे थे जहां बीते 2019 से भाईयों के बीच आपसी बिबाद कोर्ट में चल रहा था इसमें दो भाईया अच्छे लाल मौर्या वर रामजीत मौर्या का आपसी बिबाद को लेकर विवाद चल रहा था मंगलवार को SDM कोर्ट के आदेश पर नायब तहसीलदार अनुराग सिंग मौके पर पहुँच कर अच्छे लाल मौर्या के द्वारा बनाई गई कच्छी दिवाल पर बनाई गई रिहायशी मंडी को जमी दोज करा दिया नायब तहसीलदार अनुराग सिंग से पुछने पर कोई जबाब देने से परहेस किया और जब इस संबंध में उप जिलाधिकारी फुलपुर से बात की गई तो उन्होंने बताया कि मैं अभी हाई कोर्ट में हूँ वही पीरित ने बताया कि मेरा हाई कोर्ट में मामला अभी विचाराधीन है जवाब सवाल की कॉपी मैंने SDM कार्याले पर दी थी फिर भी मेरा घर गिरा दिया गया बिना मुझे सुचना दिये ही हटाया गया कबजा परिवर्तन ग्रामीनों की माने तो नायब तहसीलदार को इतनी जल्दी थी कि मौके पर बिना परियाप्त फोस के ही दिवाल और मंड़ाई को गिरवाने लगे मौके पर मात्र एक आरक्षी मौके पर पहुँचे थे नायब तहसीलदार के जाने के आधे घंटे बाद मौके पर थाने से फोस पहुची जबकि दोनों पक्षों में आक्रोश था मामला बिगर सकता था inham इसके बाद सब लोग आए जुट खर और सभी एड yol आए इसमें दिये गाये और भाये सब रहती थे काउन सब लोग आए रामजीत मार्जीत मार्जा विजय परकास गुद्दू यह सब गिरवाद यह फोर्स लिखता है रिता मौर्या को नहीं है रिता मौर्जा कांग्रेस की नेता है तो जिसे की राजस का मामला आए नहीं तो फोर् के परिवार नहीं तो हम चाहते हैं इसमें हम चाहते हैं 6 मड़ी माकान था उसमें अम दिर से द और करुछी यह टेक blem रिखault है का इडिए मंसाब करना नियाहल अमीघित ज़ने कृणा हम और मौत् tätä मैं तो्गजी एडिया उदार मैं आरा फिजसरी यह थे